हेलो दोस्तों, मैं हूं प्रीतम और आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे किचन में। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूं हल्दीराम स्पेशल बहुत ही टेस्टी एकदम हेल्दी मिठाई til mava rol की रेसिपी। इस मिठाई को आज मैं बहुत ही आसान और बिल्कुल कम से कम इंग्रेडिएंट के साथ बनाना बताऊंगी, जिससे कि आप कभी भी घर पर इस मिठाई को बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो वीडियो में अंत तक बने रहें और वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए इस टेस्टी सी मिठाई को बनाना शुरू करते हैं। तो इस मिठाई को बनाने के लिए हम सबसे पहले गैस पर एक कढ़ाई चढ़ाएंगे और कढ़ाई में एक कप सफ़ेद तिल डालेंगे, जो कि वज़न में लगभग 200 ग्राम है। अब इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर लगातार चलाते हुए भूनेंगे, जिससे कि तिल जले नहीं और बढ़िया से भुन भी जाए। ध्यान रहे, तिल रोस्ट करते समय फ्लेम को हाई ना करें, क्योंकि अगर तिल ज़्यादा भून जाएंगे तो ये कड़वेपन पर आ जाएंगे। और जब भी तिल की गजक, लड्डू या कोई भी मिठाई बनाएं तो ज़्यादा पुराने तिल का इस्तेमाल ना करें, क्योंकि तिल जब ज़्यादा पुराने हो जाते हैं तो भी इनका टेस्ट कड़वा हो जाता है। और जब आप तिल की मिठाई बनाते समय इन बातों का ध्यान रखेंगे तो आपकी भी मिठाई बहुत ही टेस्टी बनेगी। तो बस यहाँ हमें तिल को ज़्यादा नहीं भूनना है, बस दो से तीन मिनट में ही तिल भूनकर तैयार हो जाते हैं और भूनने के बाद ये फूल भी जाते हैं। और जब इनसे चटकने की हल्की हल्की आवाज़ आने लगेगी तब हम फ्लेम को बंद करेंगे और इन्हें पूरी तरह से ठंडा कर लेंगे। अब जब तक कि तिल अच्छे से ठंडा होगा तब तक हम मावा तैयार करेंगे। तो मावा बनाने के लिए फिर एक कढ़ाई को गैस पर चढ़ाएंगे और इसमें एक कप दूध डालेंगे। दूध आप कोई भी इस्तेमाल कर सकते हैं, गाय का, भैंस का या फिर पैकेट वाला। उसके बाद इसमें एक कप ही मिल्क पाउडर ऐड करेंगे। ये स्किम्ड मिल्क पाउडर है जो कि आपको किसी भी ग्रॉसरी स्टोर पर बहुत ही आसानी से मिल जाएगा। और अब पहले बिना गैस का फ्लेम ऑन किए इन्हें बढ़िया से मिक्स करेंगे, जिससे कि इसमें कोई भी लम्स ना रहे। और जब एक बार मिल्क पाउडर दूध में अच्छे से मिक्स हो जाएगा तब फ्लेम को ऑन करेंगे और लो फ्लेम पर ही इसे चलाते हुए इसका मावा तैयार कर लेंगे। तो इस तरह से बहुत ही ईजिली हम घर पर थोड़े समय में मिल्क पाउडर से मावा बनाकर तैयार कर सकते हैं और इससे कभी भी किसी भी तरह की मिठाई बना सकते हैं। इसे इस तरह से बॉल में निकालकर मावा को भी बढ़िया से ठंडा कर लेंगे। और ये देखिए, इतने देर में यहाँ हमने जो तिल रोस्ट किया था वो भी पूरी तरह से ठंडा हो गया है। तो पहले हम दो से तीन चम्मच तिल निकालकर अलग कर लेंगे, जिसका इस्तेमाल हम बाद में करेंगे। और अब ये जो बचे हुए तिल हैं, सारे तिल को ही हम जार में ट्रांसफ़र करेंगे और इन्हें पल्स मोड पर या फिर थोड़ा रुक रुक कर तिल को दरदरा पीस लेंगे। तो यहाँ मैंने तिल को हल्का सा दरदरा टेक्सचर का पीस लिया है। पीसते समय ध्यान रखना है कि ग्राइंडर को पल्स मोड पर या फिर थोड़ा रुक रुक कर चलाएं, क्योंकि अगर ग्राइंडर को लगातार चलाकर तिल को पीसेंगे तो तिल का ऑयल रिलीज़ हो जाएगा और ये पेस्ट फॉर्म में आ जाएगा। इस तरह से पाउडर फॉर्म में नहीं होगा। तो इसे मैंने बाउल में निकाल लिया है और आप देख सकते हैं कि तिल से थोड़ा भी ऑयल रिलीज़ नहीं हुआ है। अब एक बड़ा सा बर्तन लेंगे जिसमें सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स करेंगे।
तो इसमें हम सबसे पहले मिल्क पाउडर से बनाया हुआ मावा डालेंगे। उसके बाद इसमें ये ग्राइंड किया हुआ तिल ऐड करेंगे और अब यहाँ एक कप ही पाउडर शुगर ऐड करेंगे। वैसे तो पाउडर शुगर आपको ग्रॉसरी स्टोर पर बहुत ही आसानी से मिल जाएगा, लेकिन आप चाहें तो चीनी को ग्राइंडर जार में पीस कर भी पाउडर शुगर घर पर तैयार कर सकते हैं। अब हाथों की मदद से सारी चीज़ों को बहुत ही बढ़िया से मिक्स करेंगे। ध्यान रहे कि जब तिल, मावा और पाउडर शुगर तीनों मिक्स कर रहे हों तो सारी चीज़ें अच्छे से ठंडी होनी चाहिए, नहीं तो पाउडर शुगर मेल्ट हो जाएगा और मिठाई ख़राब हो जाएगी। अब क्योंकि तिल की तासीर काफ़ी गर्म होती है तो ठंड में तिल से बनी मिठाइयाँ काफ़ी हेल्दी होती हैं। तो इस तरह से हम til ki mithai घर पर बहुत ही आसानी से बनाकर तैयार कर सकते हैं। और एक बार जब ये मिक्स करने के बाद इस तरह से डो जैसा बन जाएगा तब एक सिल्वर फॉइल लेंगे और इस पर घी या फ्लेवरलेस तेल से हल्का सा ग्रीस करेंगे, जिससे कि जब हम डो को बेलेंगे या फिर रोल करेंगे तो चिपकेगा नहीं। अब सिल्वर फॉइल को ग्रीस करने के बाद इस पर डो रखेंगे और पहले हाथों की मदद से हल्का सा फ्लैट कर लेंगे और अब बेलन को भी पहले हल्का सा ग्रीस करेंगे। उसके बाद बेलन की मदद से बढ़िया से इसे फ्लैट करेंगे। यहाँ हमें ना ज़्यादा पतला और ना ज़्यादा मोटा बेलना है, बस मीडियम थिकनेस का हम डो को बेल कर तैयार करेंगे। और यहाँ आप देख सकते हैं कि ये बहुत ही ईजिली बेलकर तैयार हो गया है। तो अब इस पर हम कुछ ड्राई फ्रूट्स के कतरन स्प्रेड करेंगे। वैसे तो यहाँ मैंने ड्राई फ्रूट्स में काजू, बादाम और पिस्ता को काट कर लिया है, पर आपको इन सब में जो भी ड्राई फ्रूट्स पसंद हो वो इस्तेमाल कर सकते हैं। अब ड्राई फ्रूट्स के कतरन स्प्रेड करने के बाद इस पर हल्के हाथों से बेलन को इस तरह से चला लेंगे, जिससे कि ड्राई फ्रूट्स अच्छे से सेट हो जाएगा। और जब ड्राई फ्रूट्स बढ़िया से सेट हो जाएगा तब इसे एक साइड से इस तरह से फॉइल पेपर के साथ ही उठाते हुए रोल करेंगे। लेकिन जब इसे रोल करेंगे तब फॉइल पेपर हटाते जाएंगे, फॉइल पेपर को रोल नहीं करना है। और इसे रोल करते समय टाइट रोल करेंगे, जिससे मिठाई में काटने के बाद बीच में गैप ना आए और मिठाई की लुकिंग भी अच्छी आएगी। और इस तरह से मैंने इसे बहुत ही बढ़िया से रोल कर लिया है और साइड में भी इस तरह से हम इसे बंद कर लेंगे। अब इसे इसी तरह से फॉइल पेपर में ही रैप करेंगे और अब इसे या तो फ्रीज़र में 10 मिनट या आधे घंटे तक फ्रीज़ में रखेंगे, जिससे कि रोल बढ़िया से सेट हो जाएगा। और अब ये देखिए रोल बहुत ही बढ़िया से सेट हो गया है। तो अब इस पर ये जो हमने भुने हुए तिल निकाले थे वो डालेंगे। इस तरह से रोल को एक बार घुमा देंगे तो ऐसा करने से तिल रोल में अच्छे से सेट हो जाएगा, जिससे इसकी लुकिंग भी बढ़ जाएगी और साथ ही साथ खाने में तो टेस्टी लगेगा ही। अब ये देखिए सारे तिल बहुत ही बढ़िया से चिपक गए हैं। तो अब हम इसे इस तरह से चाकू से लगभग हाफ इंच की मोटाई में काटेंगे। यहाँ इसके पीसेस थोड़े छोटे ही रखेंगे, जिससे कि ये मिठाई देखने में सुंदर लगेगी। तो आप देख सकते हैं बहुत ही नरम मुलायम एकदम मुंह में घुल जाने वाली मिठाई बनकर तैयार है। तो अब देर किस बात की, आप भी जाइए और इस मकर संक्रांति के मौके पर बाज़ार की ये सुंदर और एकदम टेस्टी मिठाई घर पर बनाइए।
बिल्कुल हेल्दी तरीके से। इसे खाकर और देखकर कोई भी बता नहीं पाएंगे कि आपने इसे घर पर बनाया है। उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी ये til mava rol की रेसिपी बहुत पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छा लगा हो या हेल्पफुल लगा हो तो प्लीज़ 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 वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। तो फिर मिलती हूँ अगली वीडियो में एक और ऐसी ही नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।